Hello everyone and welcome to Study Practically. तो आज का टॉपिक है alderfer's का ERG theory, ERG theory of motivation भी जिसे हम लोग नाम से जानते हैं। तो आज हम लोग इसी टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे डिटेल में, क्या होता है, कैसे होता है, किसने किया, क्यों किया, एंड ऑल डिटेल्स रिगार्डिंग कि अगर आपको एग्जाम में लिखना हो, अगर आप प्रेजेंटेशन देने के लिए, असाइनमेंट के लिए, किसी भी चीज़ के लिए अगर आप इसको पढ़ रहे हो तो आप इसको अच्छे से समझ जाओ और इससे अपना काम भी बना सको। तो फिर चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ERG का क्या मतलब है। तो ERG को अगर हम लोग तोड़ें तो E का मतलब होता है एग्जिस्टेंस, फिर R को अगर फुल फॉर्म देखें तो होता है रिलेटेडनेस, रिलेटेडनेस, फिर G का मतलब होता है ग्रोथ। तो ये फुल फॉर्म है एक्चुअली ERG का, और जिसको दिया था क्लेटन alderfer ने, इसलिए उसका नाम alderfer's ERG theory है। अब ये थ्योरी ऑफ motivation से आपको अगर याद आता है तो हाँ, ये maslows theory of motivation जो अगर आपने पढ़ाई होगा, ऑफ कोर्स ही बात है, तो maslows नीड ऑफ motivation जो होती है तो उसी के रिलेटेड उन्होंने ये थ्योरी दी है, ERG theory. तो maslows के ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है अलग से, अगर आपने नहीं देखी है तो वो आप ऊपर आई कार्ड पे नीचे डिस्क्रिप्शन में जा करके लिंक उसकी चेकआउट कर सकते हो, उस वीडियो को देख लो ताकि आपको ये और अच्छे से समझ में आएगा। तो अब जब maslows ने ये थ्योरी दी थी, अपनी थ्योरी ऑफ motivation दी थी, जो आपको याद ही होगा, नीचे से शुरू होता है फिजियोलॉजिकल, सिक्योरिटी, सोशल, एस्टीम और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड्स। तो ये जो उन्होंने थ्योरी ऑफ motivation दी थी तो उससे रिलेटेड alderfer ने अपना थ्योरी निकाला था, जो कि उस पूरे चीज़ को ये तीन टॉपिक्स कवर कर लेते हैं, ERG प्लस एक बहुत वाइड टॉपिक है ERG जो कि और ब्रॉड कॉन्सेप्ट हो जाता है। तो इसलिए maslows के थ्योरी को आप थोड़ा सा इंप्रोवाइज करके मान सकते हो कि alderfer ने थोड़ा सा इंप्रोवाइज करके अपना ERG theory of motivation दिया था। तो अब एक एक करके हम लोग समझते हैं कि क्या किसके लिए कैसे इफेक्टिव है। तो एग्जिस्टेंस नीड्स, जैसा मैंने बोला, E for existence needs, R for relatedness needs और G for growth needs. तो एग्जिस्टेंस नीड्स क्या होता है, जो भी आपको maslows में जो नीचे के दो नीड्स आते हैं जो कि फिजियोलॉजिकल और सेफ्टी नीड्स है, सेफ्टी सिक्योरिटी नीड्स, तो उन दोनों नीड्स के बदले उन्होंने ये ई का टर्म दिया जो कि है एग्जिस्टेंस नीड्स। यानी कि आपको maslows theory of motivation क्या बताता है कि जो सबसे पहले लोगों को चाहिए क्या, रोटी कपड़ा मकान, फिजियोलॉजिकल नीड्स, अपना पहले रोटी चाहिए, कपड़ा मकान, ये तीनों चीज़ चलनी चाहिए। सेकंड होती है सिक्योरिटी नीड्स, यानी कि उनको सिक्योर रहना चाहिए, उनको सेफ फील होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कल को कोई आकर के डिशूम ये डी डूम कर रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ये आदमी का नीड होता है एक तरह से। तो उसके उन दोनों के बदले उन्होंने alderfer ने दिया है एग्जिस्टेंस नीड्स ERG में। एग्जिस्टेंस नीड्स यानी कि आदमी को ये फील होना चाहिए कि भाई वो एग्जिस्ट करता है। एग्जिस्ट करने का मतलब है कि वो है वहाँ पे, वो खाना खा रहा है, वो रह रहा है सोसाइटी में, सेफ है। ये एग्जिस्टेंस नीड्स ERG theory में ई का पार्ट करते हैं, जो कि maslows के उन दोनों नीचे के लेवल से कनेक्टेड है। सेकंड आता है Relatedness Needs.
Relatedness Needs यानी कि जो आपका थर्ड आता है, यानी कि जो सोशल नीड्स है और एस्टीम नीड्स का हाफ, यानी कि थोड़ा थोड़ा एस्टीम नीड्स और थोड़ा थोड़ा आ, पूरा का पूरा एक्चुअली आपका सोशल नीड्स। तो ये क्या दिखाता है कि आर दिखाता है आपका Relatedness Needs की अगर भाई साहब अगर हम सोसाइटी में हैं तो हमें सोसाइटी में रिकॉग्निशन मिलना चाहिए, हमें रिलेट किया जाना चाहिए, हम भी अपने किसी दोस्त बनाए, घुले मिले और थोड़ी हमारी भी इज्जत हो एक तरह से, इज्जत हो एक तरह से, जो भी आप कह सकते हो। तो रिलेटेडनेस यानी कि क्या है, यानी कि आप सोशल सोसाइटी में आप हो, एग्जिस्ट कर रहे हो, साथ में रिलेट कर रहे हो किसी से, दोस्त से, यार से, और साथ में एस्टीम नीड्स की अपनी भी थोड़ी भाई है, रिस्पेक्ट है, थोड़ा सा इज्जत है उस चीज़ में रिलेटेड, यानी कि सेंस ऑफ इमोशंस, फीलिंग्स, यहाँ पे ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। एग्जिस्टेंस में क्या था कि हम हैं, मौजूद हैं यहाँ पर, खाना पीना मौजूद यहाँ कर रहे हैं, अच्छे से रह पा रहे हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं सही से, वो एग्जिस्टेंस नीड्स में आता है। Relatedness Needs यानी कि आसपास में लोग हैं, उनसे हम रिलेट कर पा रहे हैं, दोस्त हैं, यार हैं, इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, थोड़ी सी इज्जत है, ये सब जो होता है ना कि इज्जत है सोसाइटी में, वो वाला टाइप से रिलेटेडनेस आ जाता है। थर्ड लास्ट आता है आपका ग्रोथ। ग्रोथ यानी कि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, पूरा मतलब एस्टीम का आधा से ऊपर और बाकी पूरा सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, ये maslows के थ्योरी से रिलेटेड। तो ये आपका पूरा हो जाता है Growth Needs alderfer के टर्म्स में। Growth Needs यानी कि आपका पूरा ग्रोथ जो कि होता है, जो कि अब आपने आप एग्जिस्ट करते हो, आपका रोटी कपड़ा मकान पूरा हो रहा है यहाँ पर, आप सेफ फी फील हो, आप सोसाइटी में भी हो, लोगों से मिलते हो, उनको इज्जत भी मिलती है आपको, उनसे आप भी देते हो, तो ये आपका दोनों नीड पूरा हो रहा है। अब ग्रोथ यानी कि अब आप ग्रोथ चाहते हो और ज़्यादा पैसा कमाना और अपने फील्ड में एक्सपर्ट बनना, जो कि maslows नीड कहता है, maslows theory of motivation कहता है। तो यही ERG में जी का मतलब होता है कि आप ग्रोथ और ग्रोथ की तरफ और एस्पायर कर रहे हो और थोड़ा ग्रोथ चाहिए, पूरा ग्रो करना चाहते हो, तो ये आपका Growth Needs है। सिंपली आप तरह से समझो तो यही आपका maslows theory of motivation जो है, पिरामिड जो है, वो ऐसे डिवाइड हो जाता है ERG के बीच में। तो इसलिए क्लेटन alderfer ने बहुत अच्छा ERG theory दिया है, जो कि एक तरह से maslows थ्योरी का ब्रॉड कॉन्सेप्ट है। तो यही आपका पूरा alderfer's ERG theory है, डिस्कस होता है जो कि। अब पॉइंट इसकी यार इसका ज़रूरत क्या है, इंपैक्ट क्या है, कहाँ पे ज़रूरत पड़ता है, कहाँ पे काम पड़ता है, इसका क्यों पढ़ते हैं हम लोग ERG theory. तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, maslows theory of motivation में भी हम लोग इसीलिए पढ़ते हैं क्योंकि वो जो एम्प्लॉयर्स होते हैं, जो एक तरह से बिजनेस कर रहे हैं, जो अपना एम्प्लॉयज़ को जॉब दे रहे हैं, तो उनको ये पता होता है इससे कि यार आदमी किस चीज़ के लिए अभी नीड में है। यानी कि मान के चलिए कि अगर उसके पास रोटी कपड़ा ही नहीं है, मान के चलते हैं कि अगर एकदम जो गरीब लोग होते हैं, जिसको लोग ऐसे मतलब ठीक है गलत करते हैं, तो वो क्या होता है कि उनके लिए, उनके साथ क्या होता है कि उनको पता होता है भाई इसके पास रहने को भी नहीं है, खाने को भी नहीं है, तो क्या कि अपन जितने में देंगे उतने में मान जाएगा। प्लस अगर मान के चलिए अपने तरफ से खाना दे दिए तो ही वुड लाइक कि यार और अपना बेस्ट दे देगा। तो ये क्या है कि आदमी एक तरह से पता लगाता है कि हाँ इसके पास इसका अभी क्या नीड है, इसको क्या मोटिवेट करेगा। तो यही maslows नीड बता, maslows थ्योरी मोड बताता है और यही चीज़ ERG theory भी बताता है कि मान के चलते हैं कि अगर आदमी को अपना एग्जिस्टेंस नीड्स पूरा है, यानी कि जो बेसिक फिजियोलॉजिकल नीड्स है और सेकंड पे आपका सेफ्टी सिक्योरिटी नीड्स है वो पूरा है, लेकिन आपको मान के चलते हैं कि एस्टीम नीड्स नहीं है। तो एस्टीम नीड्स के मान के साथ सोशल नीड्स भी है, तो एस्टीम नीड्स अगर नहीं है, मान के चलिए कंपनी आपको बताता है कि हाँ अगर मान के चल रहे हैं कि अगर आप ये चीज़ पूरी कर देंगे, हमारा सेल्स टारगेट पूरा करेंगे, कंपनी ग्रोथ करेगी, तो आपको इस सोसाइटी में फ्लैट दिया जाएगा, या मान के चलिए कि आपको कोई वेकेशन ट्रिप दी जाएगी, हॉलीडे ट्रिप दी जाएगी एकदम दुबई सिंगापुर की, तो इससे क्या होता है थोड़ा सा एस्टीम बढ़ता है, हाँ भाई अपन भी कहलाएंगे फॉरेन में घूमे हैं, तो ये क्या होता है, ये थोड़ा सा एस्टीम नीड्स वाला चीज़ आ जाता है। तो कंपनीज का यही काम है, इसको स्टडी करके ये पता लगाना। आपका भी यही काम है, अगर एज एन जॉब करने जाओगे आप फ्यूचर में कभी, तो आपका यही काम रहेगा इस थ्योरी से रिलेटेड कि आप पता करो कि आपके एम्प्लॉयज़ को क्या चाहिए, अभी फिलहाल उनको क्या मोटिवेट करेगा। यही चीज़ ERG theory भी बताता है कि आप अभी उनको ये पता लगा पाओ कि अभी उनको क्या मोटिवेट कर रहा है, क्या एग्जिस्टेंस नीड्स उनको मोटिवेट करेगा, क्या Relatedness Needs मोटिवेट करेगा, या Growth Needs मोटिवेट करेगा। तो ये चीज़ होती है पूरी alderfer's theory, जो कि ERG theory of motivation नाम से भी जानी जाती है। तो यही था यार आज के वीडियो में, आशा करता हूं आपको अच्छी लगी होगी। अगर लगी हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं और कोई ऐसी इंटरेस्टिंग सी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद, वंदे मातरम।